मैं आज की वीडियो का टॉपिक शुरू करने से पहले आप सब के सामने एक लाइन कहना चाहता हूँ और वो टू किल एंड ओज तू प्रोटेक्ट देखिए ये लाइन मुझे सबसे जादा अच्छी लगी तो देखिए आप ये जाना चाहता है कि ये लाइन मैंने कहां सुनी तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक नई फिल्म का टीजर रिलीज हुआ है मल्यालम मुवी की तरफ से एक ऐसी अपडेट आई है जिसको सुनकर आप चौंग जाएंगे और देखिए मल्यालम मुवी की जो सिनिमा है वो एक ऐसी सिनिमा है जहां पर आपको कई तरीके की फिल्म कई तरीके के एक्सपेरिमेंट्स मुवी के तरू देखने को मिलते हैं तो देखिए जी हाँ मल्यालम मूवी के काफी नामी एक्टर जिनका नाम है पृतवी राज सू कुमारन उनकी अपकमिंग फिल्म आ रही है जिसका नाम है कुरू थी एक ऐसी सस्पेंस थिलर फिल्म जिसका टीजर आज रिलीज हो चुका है तक्रीमन तीन गंटा पहले तो देखिए टीजर आपको ये बताता है कि आग के बारे में अगनी कि देखिए इसमें टीजर में ऐसा दिखाए कि किसी की डेथ हो चुकी है किसी का एक्सिडेंट हो चुका है और फिर सीदी सी एक कॉन्फरोंटेशन एक लड़ाई दिखाई गई है प्रिथिविराथ सू जाती है तो उससे दूसरों को भस्म किया जाता है और जब भस्म किया जाता है जब आपको ये लगता है कि आप सारी की सारी शत्रंच की बाजी जीत गए हो तभी एक ऐसा मोड आता है आपकी जिन्दगी में कि आप उसी अगनी से खुद बखुद भस्म हो जाते हो ऐसी ला सुकुमारन एज अमेन लीड में और उनका रोल वाकई में काफ़ी ज़्याद अच्छा लग रहा है जिस तरीके का उनके हेड से यहां से खून निकल रहा है यह चहरे से खून निकल रहा है वो फाइटिंग सीन्स काफी अच्छे से इसमें करते हुए नजर आ रहे हैं देखि पर एक काफी अच्छी फिल्म थी वो तो उसको भी डिरेक्ट किया था प्रित्वीराज सुकुमारन ने अब वो इतने अच्छे डिरेक्टर है एक तो सबसे पहली बात वो एक्टर बहुत अच्छे हैं उनकी फिल्म कई ज्यादा रीमेक होती हैं तेल्गू फिल्म इंडस् कर सकते हो आज पूरी दुनिया में कोरोना वाइरस फैला है ज्यादा फिल्म में थेटर में रिलीज नहीं हो रही और जिनकी थेटर रिलीज की डेट आ चुकी थी वो भी अब हटा दी जारी उनको भी पोस्टपॉन कर दिया जा रहा है तो इस सब के बीच लोग काफी ज़ से जानते हैं वो यह जानते हैं कि हमारा जो ओडियंस की डिमांड क्या है वो सस्पेंस देखना चाहते हैं अगर लोग खाली बैठते हैं तो मुवी इसके पीछे भी भागते ही कौन सी मुवी हम लोग देखें तो देखी कुरूथी का टीजर काफी ज़्यादा इंटरस्ट रहे हैं बहुत सारी चीजें इसमें एक साथ हैं बहुत सारी चीजें क्लियर नहीं भी हैं बहुत सारी चीजें देखने के बाद आपको यह भी लगेगा कि आके टीजर में ऐसा क्या दिखा दिया है टीजर तो मेरे बिलकुल भी समझ में नहीं आया आप ऐसा भी सोच सकते ह को दो से तीन बार अच्छे से ठंडे दिमाग से देगे तब आपको पता चलेगा कि एक यूनीक कंटेंट हमारे सामने पेश करने का थोड़ा सा प्रयास किया गया है देखिए प्रिद्विराथ कि गुरुप में गुरुप के बारे में मोहलाल सर के साथ लूसिफर मना दी उन्होंने मुंबई पुलिस जैसी काफी अच्छी मास्टरपीस पुलिस एक्शन ड्रामा फिल्म भी करी हैं मतलब एक्स्पेरिमेंटल फिल्म करते हैं देखिए मल्यालम सिनिमा आकर खासकर कुरुथी की बात करें तब मैं आपको कहना चाहूँगा कि देखिए यह जितनी एक्सपेरिमेंटल फिल्म करते हैं उतना ही लो बजट भी फिल्म का रखते हैं इन सबसे अची बात क्या है मल्यालम सिनिमा की केरल में काफी अच्छा नैच्रल सीन्स हैं तो इन्हें कुछ सेट बनानी की जरूत नहीं पड़ती कि यह अलग से स्पैशल पैसा करके सेट बनाएं नहीं यह जंगलों में शूटिंग कर लेते हैं यह चोटी बोटी जगाओं में जाके शूटिंग कर लेते हैं यह चोटी चोटी गलियों में बैट बैट के शूटिंग कर लेते हैं इनमें यह चीज सबसे अच्छी होती इसलिए मल्यालम सिनिमा काफी यूनिक और काफी सॉफ्ट और traditional content बनाने पर काफी ज़्यादा faith रखती है अपनी जो beauty है केरलागी वो दिखाने पर सबसे ज़्यादा faith रखती है और वही चीज कुरूथी में भी मैंने देखी कि जिस तरीके का जंगल का उन्होंने एक scene create किया है जिस तरीके से एक थोड़ा दरावना scene create किया है choosing theme जो create किया है वो चीज आपको कुरूथी के teaser में काफी अच्छे से नजर आएगा और कुरूथी का आपने teaser देखा है तो बताईएगा ज़रूर की teaser के बारे में आपको क्या क्या बात कहनी है क्या क्या चीजे आप लोग decode कर पाये जितनी बाते मैं decode कर पाया था वो सब मैंने आपके सामने रखी है और आप क्या expect करता है कि प्रिशी बिराथ सुकुमारन किस तरीके की acting करेंगे वो भी आप मुझे comment में लिखकर प्लीज जरूर बताईएगा जाते जाते इतना ही कहना चाहूँआ कि movie से related हर अपडेट के लिए मेरे चैनल को like, share और subscribe करना प्लीज मत भूलिएगा